दोस्तो भारत सरकार ने एक बहुत ही यूसर पॉटल को लॉंच किया है जिसका नाम है My Scheme Portal इस Scheme Portal के मदब से आप खुद के लिए सरकारी योजनाओं को आसानी से ढूण पाएंगे कई बार ऐसा होता है कि सरकारी योजनाओं तो कई सारे होते हैं लेकिन आपको ये पता नहीं होता है कि आप किस सरकारी योजना के लिए eligible हैं कौन से सरकारी योजना के लिए आपको apply करना चाहिए तो ये वाला portal आपको इसी problem में मदद करेगा यहाँ पर आपको बस अपनी कुछ basic detail देनी है ये portal आपको खुद ही बता देगा कि आप किस सरकारी योजना के लिए eligible है किस सरकारी योजना के लिए आपको apply करना चाहिए कहां से करना चाहिए क्या क्या document की जरूत पड़ेगी ये सारा कुछ आपको एक ही portal से पता चल जाये करेगा तो इस portal का direct link मैंने वीडियो के description में दे रखा है आप इसे अपने mall में या computer में open कर सकते हैं बहुत ही basic सा interface आपको मिलेगा यहां से अगर आप चाहें तो इस portal का language भी change कर सकते हैं इस पर आप click करेंगे आप चाहें तो इसे हिंदी में रख सकते हैं या आप चाहें तो इसे English में रख सकते हैं तो मैं इसे English में ही रखता हूँ बस आपको यहां पर आकर करना क्या है यहाँ पर आपको find schemes for you पर click करना है अब यहाँ पर आपको step by step अपनी basic detail को देना है सबसे पहले यहाँ पर आप अपने gender को select करेंगे और यहाँ से आपको अपनी edge को बताना है फिर आप next पर click करेंगे फिर select one पर click करेंगे आपकी state में रहते हैं उस state की name को select करेंगे फिर यहां से आपको यह बताना है कि आप उस शहरी छेतर में रहते हैं या ग्रामिन छेतर में रहते हैं अगर आप शहरी छेतर में रहते हैं तो यहां पर urban select करना है अगर आप ग्रामिन छेतर में रहते हैं तो यहां पर rural select करेंगे फिर next पर क्लिक करेंगे आप किस category से belong करते हैं आप general है OBC है SC है या ST है उसे आप select करेंगे फिर आप नीचे next पर click करेंगे फिर आप से पुचा जा रहा है किया आप applies है या नहीं अगर आप applies है तो yes select करेंगे नहीं तो no select करेंगे अगर आप yes select करते हैं तो यहाँ पर आपसे यह पुछा जाएगा कि आप कितने परतीशत अपाहिस हैं तो select one पर click करेंगे यहाँ से परतीशत को select कर सकते हैं अगर आप no select करते हैं तो यहाँ पर आपको यह बताना होगा क्या आप minority से belong करते हैं या नहीं यानि कि अगर आप Muslim Sikh Isai है तो यहाँ पर आपको yes click करना होगा नहीं तो no select करना होगा तो मैं belong करता हूँ तो मैं यहाँ यहाँ और yes click करूणगा फिर next पर click करेंगे क्या आप एक student है अगर आप student है तो yes click करेंगे पिर Next पर क्लिक करेंगे, अगर आप student नहीं है तो No select करेंगे, फिर आपको यहाँ पर अपना current employment status बताना होगा, अगर आप खुद का business करते हैं, आपका कोई दुकान है, तो यहाँ पर self employed select करेंगे, अगर आप solid person हैं कहीं जाकर काम करते हैं, तो यहाँ पर आपको Employed select करना होग फिर आपको यहाँ पर यह पुछा जा रहा कि क्या आप government employee है अगर आप बेरोजगार है तो यहाँ पर आपको unemployment को select करना होगा फिर next पर click करना है यहाँ पर आपको अपना occupation बताना है अपना website बताना है occupation पर click करेंगे इन में से अगर आप कोई भी काम करते हैं तो उसे आप select कर सकते हैं नहीं तो आप यहाँ पर no भी select कर सकते हैं फिर यहाँ पर आप से यह पूछा जा रहा है क्या आप bpl category में आते हैं या नहीं या नहीं कि अगर आपको बदस QPL में no select करते हैं तो यहाँ पर आपको यह बताना होगा कि आपका family annual income क्या है तो कोई भी estimated annual income यहाँ पर आप दे सकते हैं फिर next पर click करेंगे आपके basic detail के मताबिक जिस भी सरकारी योजना के लिए आप eligible होंगे उसकी list आपके सामने आजाएगी जैसा कि आप देख सकते हैं कि म पर आपके सामने इस सरकारी योजना का complete detail आजाएगा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप इसके benefit को देख सकते हैं साथ ही यहाँ पर आप इसके eligibility criteria को देख सकते हैं इसकी application का क्या process होगा कैसे आपको online apply करना है कौन-कौन से document की जरौत पड़ेगी साथ ही यहाँ पर आपके सबी सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको check eligibility का एक button मिलता है इस पर आप click करेंगे यहाँ पर कुछ सवाल आपसे पूछे जा रहा है क्या आपका age 15 से 45 साल के बीच में है तो इसे आपको yes या no पर select करना है पर यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या आप minority community से belong करते हैं तो इसे आप yes या no में select करेंगे क्या आप पांचवे क्लास से जादा तक पढ़े हैं तो इसे आप yes या no पर select करेंगे फिर submit पर click करेंगे फिर आपके सामने इस सरा का pop-up बजाएगा जैसा क्या आप देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ लिखावा है तो इसके लिए आपको इसके home page पर आना है नीच आएंगे यहाँ पर आप चाहें तो category wise भी अपने लिए सरकारी योजना ढून सकते हैं जैसे कि मैं banking, finance और services में खुद के लिए सरकारी योजना ढूनना चाहता हूँ तो मैं इस पर click करूँगा क्लिक करते ही आपके सामने सभी सरकारी योजना की list आजाएगी जिस भी सरकारी योजना में आप अपने eligibility को check करना चाहते हैं बस आपको उसे यहाँ से select करना होगा जैसे कि मैं परधान मंतरी मुद्रा योजना में अपनी eligibility को check करना चाहता हूँ तो यहाँ पर आपको simply arrow पर क्लिक करना है आपके सामने इस सरकारी योजना की complete detail आजाएगी इस सरकारी योजना की क्या क्या benefit है क्या क्या eligibility criteria है इसके लिए कैसे online apply करना है कौन कौन से document की जरूत पड़ेगी यह सारा कुछ आप यहाँ से देख सकते हैं अगर आप अपना eligibility live चेक करना चाहते हैं तो इसक आपको simply click करना है click करते ही आपको यह बता देगा कि आप इसके लिए eligible हैं या नहीं अगर आप eligible नहीं होंगे तो यहाँ पर बता दिया जाएगा you are not eligible for this सरकारी योजना ठीक है तो मैं अभी इसके लिए eligible नहीं हूँ okay पर click करेंगे अगर आप eligible होंगे तो यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि आप eligible इस सरकारी योजना के लिए हैं ठीक है अगर आप इस सरकारी योजना के लिए apply करना चाहते हैं तो लीचे आप जाएंगे तो apply के process में आपको एक link देखेगा simply आपको इस link पर click करना है यह आपको उस website पर redirect कर देगा यहाँ से आप उस सरकारी योजना के लिए directly apply कर सकते हैं